निगलम में फिर से आपका एक बार स्वागत है। आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Bihar Shikshak Bahali वन टू एट तथा Bihar STET के बारे में। सबसे पहले हम चर्चा कर लेते हैं Bihar Shikshak Bahali वन टू एट के बारे में। जैसा कि स्टार्टिंग में कहा जा रहा था कि अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं वन टू एट में तो 31 अगस्त 2020 तक बन सकते हैं। लेकिन अगर जमीनी हकीकत की बात किया जाए तो आज 31 अगस्त 2020 है, अब बहुत सारे ब्लॉक के अभी अभी तक मेधा सूची एनआईसी पर नहीं मिलेंगे आपको। कुछ बच्चे तो ऐसे डरे हुए हैं, कह रहे हैं कि सर इसके बाद अगर कोई मेधा सूची आता है तो हम ऑब्जेक्शन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। अब सोचिए कि क्या सोच रहे हो, और निश्चित कर पाएंगे अगर नहीं होगा तो। एक चीज़ लेकिन यहाँ पे प्रश्न कंफ्यूज कर रहा है, शायद आपके पास उत्तर हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि दो तारीख से वन टू फाइव का ऑब्जेक्शन लिया जा रहा है, दो तारीख से वन टू फाइव का ऑब्जेक्शन लिया जा रहा है, क्या दोनों ही एक साथ में नहीं हो सकता था? मतलब सिक्स टू एट का जो ऑब्जेक्शन पहले लिया गया, वन टू फाइव का साथ में नहीं हो सकता था? कुछ अभ्यर्थी ऐसे कह रहे हैं, मैं नहीं कर रहा हूँ, मुझे रडार पे नहीं है, लेकिन कुछ अभ्यर्थी ऐसे कह रहे हैं कि यहाँ पे बच्चों को जो अभ्यर्थी हैं उनको थोड़ा व्यस्त किया जा रहा है, पहले उनको टाइम दिया जा रहा है, मतलब सिक्स टू एट में इकतीस अगस्त तक वो कर लें, फिर दो तारीख से फिर से ऑब्जेक्शन स्टार्ट होगा और कुछ दिन तक इसमें व्यस्त रहेंगे, उसके बाद इलेक्शन का जो डेट है वो आ जाएगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, कुछ अभ्यर्थी कह रहे हैं, अब कह रहे हैं तो, तो हम भी कह दे रहे हैं, उसी में व्यस्त हो जाएंगे। वैसे भी कुछ मतलब ऐसा कहना है कि आपको नियोजन पत्र मिलेगा नहीं, कि जो भी ऑब्जेक्शन वगैरह हैं उसी में आपका समय पूरा हो जाएगा, मतलब ऐसे कह रहे हैं। आप भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि क्या कुछ हो रहा है। तो ये था आपका Bihar Shikshak Bahali वन टू एट के बारे में अपडेट कि ऑब्जेक्शन एक हो रहा है, कुछ जगह का आया है और बंदी मेधा सूची, और कुछ जगह का मे भी आएगा, बहुत सारे ब्लॉक का अभी नहीं आया। आप एनआईसी पे जाके सर्च कर लीजिए, हम भी देखें एक दो जिला का जहाँ पे नहीं आया है। अब हम बात कर लेते हैं Bihar STET के बारे में। Bihar STET की चर्चा की जाए तो Bihar STET का जो एग्ज़ाम हुआ था एक जनवरी में हुआ, कुछ जगह सेंटर पे मतलब धांधली वगैरह के कारण रद्द हो गया, फिर री एग्ज़ाम हुआ। वहाँ उस समय बहुत पेपरबाजी वगैरह हुआ था कि एग्ज़ाम वगैरह बहुत बढ़िया तरीके से हुआ है। लेकिन बाद में क्या होता है, एक कोई अभ्यर्थी अभ्यर्थी जो भी हो वो केस कर देते हैं। केस करने के बाद क्या होता है, एग्ज़ाम रद्द हो जाता है, रिजल्ट आने वाला होता है तभी वो क्या होता है, रद्द हो जाता है। उसमें सिलेबस का भी चर्चा था, सिलेबस का भी चर्चा था उसमें, सोशल साइंस का विशेषकर उसमें चर्चा था। याद रखिएगा इस शब्द को, सिलेबस का वहाँ चर्चा था, जब एग्जाम रद्द हुआ तो वहाँ सिलेबस का चर्चा था।
फिर रद्द होने के बाद ऑनलाइन परीक्षा लेने की बात होती है। कोरोना है, चारों तरफ जानते ही हैं, बहुत दिक्कत है कहीं आने जाने में, तो कोरोना के कारण ऑनलाइन परीक्षा लेने की बातचीत होती है। एडमिट कार्ड का डेट आता है आपका 25 अगस्त 2020 कि 25 अगस्त 2020 से एडमिट कार्ड डाउनलोड आप लोग कर लीजिएगा और 9 तारीख से तैयार रहिएगा आप लोग एग्जाम देने के लिए। 9 से 21 तक आपका एग्जाम डेट है, तैयार रहिएगा। अब कोरोना के कारण ये मतलब टाइम दिया गया था इतना लंबा कि आपका किसी दिन पड़ेगा, वहां जाके एग्जाम दे दीजिएगा। और 25 तारीख को आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। लेकिन होता कुछ और है, 25 तारीख बीत जाता है, आज हो गया 31 तारीख, लेकिन एडमिट कार्ड का एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ। बस एक आया कि किसी कारण से अपरिहार्य कारणों से उसे मतलब एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ, आप आगे आपको अपडेट मिलेगा, लेकिन अभी तक कोई एडमिट कार्ड नहीं है। अब बताइए जो अभ्यर्थी दूर है, जो अभ्यर्थी दूर है वो कैसे आएगा? अगर एडमिट कार्ड आता है आगे जब भी आए वो कैसे आएगा, कैसे तैयारी करके आएगा? अगर आप एडमिट कार्ड जारी नहीं करते हैं तो जो अभ्यर्थी पढ़ने के लिए बैठता है वो भी सोचता है ना कि पता नहीं एग्जाम होगा कि नहीं होगा। होता तो चौदह दिन पहले, पंद्रह दिन पहले हमको एडमिट एडमिट कार्ड जरूर मिल जाता, ताकि हम तैयारी में लगे रहते, अपना तैयारी करते रहते। तैयारी में कुछ बच्चों का मन भी नहीं लगा रहता है। यहाँ पे चर्चा करेंगे हम फिर से जो हमने बताया था, नोट करके रखिएगा सिलेबस का। उसमें जब रद्द हुआ था तो सिलेबस का भी चर्चा था। आज भी सोशल साइंस वाले कंफ्यूज हैं कि दो सब्जेक्ट पढ़ें या चार सब्जेक्ट पढ़ें। कम से कम एक छोटा सा लिख के भी दे देते हैं कि साइंस वाले हैं, साइंस वाले को बायोलॉजी पढ़ना है, आपका केमिस्ट्री पढ़ना है, फिजिक्स पढ़ना है, मैथ वाले को मैथ फिजिक्स जो भी से डालें उनको केवल मैथ पढ़ना है, सोशल साइंस वाले को जो आपका बनता है, जो भी आपका सब्जेक्ट बनता है उसी सब्जेक्ट से आप दो पढ़िएगा। आपका ऑनर्स हो सकता है, चाहे कोई भी हो सकता है, दो सब्जेक्ट से आपका कॉम्बिनेशन दो चार से चार खंड में आएंगे, चार खंड में से दो खंड आपको चूज करके देना होगा, जैसे 2011 में हुआ था उस पैटर्न पे होगा। कोई ये ये सारे चीज़ क्लियर एक छोटा सा ही, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, छोटा सा ही निकाल देते तो अच्छा रहता। अगर फिर ये एग्जाम हो जाता, फिर कोई अभ्यर्थी इसी पे केस कर देता है कि फिर से कोई सिलेबस जारी नहीं होगा, क्या रद्द नहीं हो सकता है? अब मे भी उस समय क्या होगा वो तो कोर्ट का मामला हो जाएगा, लेकिन बताइए थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है कि नहीं। अभी अभ्यर्थी को ये नहीं पता है कि हम दो पढ़ें या चार पढ़ें, और वो कैसे एग्जाम देगा। वहां से आना है, कोई मुंबई बम्बई से मैसेज वगैरह करता है कि महाराष्ट्र में हम कैसे आए, डेट मतलब टिकट वगैरह करा लें कि नहीं कराएं, कैसे आएँ। कोई दिल्ली में है, दिल्ली से कहता है कि हम आए या नहीं आए। बहुत सारे परेशानी है, सिलेबस का अलग है, एडमिट कार्ड का अलग है, आने जाने का दुविधा अलग है। सेंटर आप जानते हैं कि कुछ ही जगह सेंटर बना है, जो अभ्यर्थी दूर का है अगर उनका मॉर्निंग शिफ्ट में पड़ जाएगा तो समझिए कैसे जाएंगे, वो भी कोरोना काल कितना दिक्कत होगा। लेकिन जाना तो पड़ेगा, एक बात याद रखिएगा, जाना तो पड़ेगा, क्योंकि आप बेरोजगार हैं, सरकार नहीं है। ये गांठ मान लीजिएगा, आप क्या है, बेरोजगार हैं, सरकार नहीं है।
चर्चा तो बहुत ज़्यादा है, बहुत सारी चीज़ें हैं। सपना स्टार्टिंग में क्या हुआ था कि जो अच्छे टीचर मिल जाते हैं कि लोग उनको देख के सपना सजो लेता है कि हम शिक्षक बनेंगे, और जितना प्रोसेस होता है, जीना जितना प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर लेते हैं कि हमको ये ट्रेनिंग करना है, डीएलएड करना है, बीएड करना है, ये हम कर लेंगे और शिक्षक बन जाएंगे। बहुत सारे सीट का, ऐसा नहीं है कि सीट खाली नहीं है बिहार में, बिहार में बहुत सारे सीट खाली हैं। उसको देख के घर वाले भी सपोर्ट कर देते हैं कि चलो शिक्षक बन जाओगे, पैसा दे देते हैं, अब कर्ज से लेके दें चाहे कुछ भी से लेके दें, सारा चीज़ दे देते हैं, वो सारे प्रोसेस पूरा कर लेते हैं। पूरा करने के बाद शिक्षक बनने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन समय बीतता जाता है, एज बीतता जाता है, याद रखिएगा एज बीतता जाता है। कुछ समय बाद ऐसा भी आएगा, कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जो इंतजार करते करते उनका एज भी खत्म हो जाएगा। उनसे पूछिएगा बेरोजगारी क्या होता है, उनसे पूछिएगा बेरोजगारी क्या होता है जिनका एज खत्म हो रहा है। अब पड़ोसी उनसे पूछते हैं, जो आसपास के लोग हैं वो पूछते हैं कि आपका जो लड़का था जो बहुत बड़ा हो गया है, मैं भी शादी हुआ हो चाहे नहीं हुआ, शादी हुआ होगा, बड़े बड़े बच्चे भी हो गए हैं, जो तैयारी कर रहे थे क्या हुआ, तू तो फॉर्म वॉर्म सब भर ही दिए हैं, कब रोजगार नहीं मिला, एक दो तीन साल से इंतजार कर रहे हैं। तो फिर आपसे में कहते हैं, पूछ लेते हैं तो कुछ जवाब होता नहीं, कोई चुप हो जाते हैं। तो आपसे में कहता है पढ़ा लिखा नहीं होगा इसीलिए नहीं, इसीलिए शिक्षक नहीं बन पाया होगा, हकीकत यही सोचते हैं वो लोग। लेकिन उनसे वो आदमी क्या कहने जाए कि एक स्टेट का एग्जाम दिए हैं जिसको रद्द करवा के बैठे हैं, एक स्टेट का एग्जाम दिए हैं जिसे रद्द करवा के बैठे हैं, एक वन टू एट का एग्जाम दिए हैं उसका हम एक सर्टिफिकेट लेके बैठे हैं कि शायद हमको रोजगार मिल जाए। स्टेट का एग्जाम रद्द करवा के बैठे हैं और वन टू एट में वन टू फाइव या सिक्स टू एट का परीक्षा दिए हैं और उसका सर्टिफिकेट लेके बैठे हैं, फॉर्म डाल के बैठे हैं कि शायद हमको रोजगार मिल जाएगा। और ये भी देख रहे हैं चुनाव है, उससे पहले धड़कन तेज है कि उससे पहले हमको नियोजन पत्र मिल जाता है, कम से कम उनको दिखा तो देते हैं कि देखिए हम शिक्षक बन गए। लेकिन लगता नहीं है ये संभव है। कुछ खुल के बोलिए तो तुरंत लगता है कि हम रडार पे आ गए। लेकिन क्या करें, हम बेरोजगार हैं और ऐसा लगता है कि मतलब बेरोजगार ही रह जाएंगे क्या। सपना बचपन में अगर हम नहीं देखे होते, शिक्षक का किसी और लाइन का देखे होते हैं, किसी और लाइन का तैयारी किए होते तो शायद उसमें हम सक्सेस अभी तक हो गए होते हैं। लेकिन सपना था हमें शिक्षक बनने का और उसी में समय दर समय बीतता जा रहा है। कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कर्ज लेके बीएड किए हुए हैं, बहुत सारे परेशानियों को झेल रहे हैं दिन प्रतिदिन। आसपास के लोग तो अलग कहते हैं, कर्ज जो जिससे लिए हैं वो अलग कहता है, दिन प्रतिदिन इस बेरोजगारी का दंश झेल रहे हैं। हम मजबूर हो गए हैं ये काम करने के लिए कि शायद ठेला लगाना पड़ जाए।
अगर ज़्यादा हकीकत सुनना है तो कुछ मतलब बाहर निकल के देखिए, कभी एसी रूम से चारों तरफ से बाहर निकल के देखिए कि उन अभ्यर्थियों का क्या हाल है। 2012 में एग्जाम हुआ, फिर 17 में एग्जाम हुआ, उस समय से इंतजारी कर रहे हैं कि शायद हमको रोजगार मिल जाए। पिछले साल नवंबर में ऐसा लगा था कि शिक्षक बन जाएंगे, लेकिन कोई ना कोई पेच होता है और बढ़ते हुए चला जा रहता है। छठे पेज में देखिए, छठा पेज का आपका नियोजन पत्र मिलने वाला होता है, लेकिन फिर से कोई केस। एक केस का मतलब इस तरह से लफड़ा पड़ा हुआ है केस का कि हर बात में दिखाई देता है केस, और वहीं पे बहाली ठप हो जाता है और चलता है, प्रोसेस चल रहा है अपना, जो भी धीरे धीरे प्रोसेस चल रहा है। अब ये कब शिक्षक नियोजन पूरा होगा ये तो वक्त ही बताएगा। बहुत सारे प्रश्न खड़ा होता है, वो Bihar Shikshak Bahali का हो या Bihar STET का हो, बहुत सारे प्रश्न खड़ा करके रखता है। सिलेबस का अलग है, एडमिट कार्ड का अलग है, नियोजन पत्र का अलग है, और बस एक ही दंश इसलिए झेले जा रहे हैं क्योंकि हम सरकार नहीं है, हम बेरोजगार हैं। कुछ लोग यहाँ तक ट्विटर वगैरह पे खूब चला रहे थे कि आ, मतलब आजकल थोड़ा ठप है, पता नहीं क्यों ठप है, नहीं ट्विटर वगैरह पे बहुत ज़्यादा चल रहा था, लेकिन आजकल फिर से सारे लोग शिथिल हैं। लेकिन एक बात हम लास्ट में ज़रूर कहेंगे कि अगर आप किसी भी चीज़ को पाने की कोशिश करते हैं तो उसको मतलब हार नहीं मान लेना चाहिए। ये मतलब कह रहे हैं, वैसे तो सारे हौसले ख़त्म होते जाते हैं, लेकिन हार कभी नहीं मानना चाहिए और तब तक नहीं रुकना चाहिए जब तक वो मंजिल प्राप्त ना हो जाए। इसके लिए जो करना हो, जो करने का मतलब आप समझ रहे हैं, दूर तक बात कहा जा रहा है, बहुत समझदार हो गए होंगे, इतना देर से दिन से बेरोजगारी झेल रहे हैं कि बहुत कुछ समझने के लिए हो गए हैं। जो करना हो वो करने के लिए अब तैयार हो जाइए। अब जो करने में क्या करना है वो कमेंट सेक्शन भी हमको बताइए, कमेंट सेक्शन में भी बताइए कि क्या करना चाहिए। उसके लिए जो करना पड़े वो करिए और उस सपने को मर मिटने मत दीजिए, समाप्त मत होने दीजिए। अगर आपको शिक्षक बनना है, शिक्षक ही बनना है, अगर स्टेट का एग्जाम में पास ही होना है, तो तैयारी करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए। कितना बार एग्जाम लेंगे, बिना सिलेबस का ना लेंगे, सब पढ़ जाएंगे, ले एग्जाम। रही बात शिक्षक नियोजन का, इसके लिए हम सपना देखें ना कि इसके लिए हम वो सब करेंगे जो हमको अच्छा लगेगा, उन्हीं के पास जाएंगे जो हमको रोजगार देगा। हमको नियोजन पत्र अगर मिल जाता है तो हम आपके साथ रहेंगे, नहीं तो जो करना होगा हम करेंगे। हमें नहीं पता इस वीडियो पे कितना लाइक होगा, कितना डिसलाइक होगा, लेकिन हकीकत यही है।
आपको अगर विश्वास नहीं है तो आज 31 अगस्त 2020 है, जाके देखिए, जाके देखिए सिक्स टू एट का आपका औपबंधिक मेधा सूची बहुत सारे ब्लॉक के अभी नहीं एनआईसी पे है कि नहीं, जाके देखिए। और पहले जाके देखिए कि पहले चर्चा होता था कि नहीं कि 31 अगस्त तक आप शिक्षक बन जाएँगे। अगर इस पे भी विश्वास नहीं हो तो Bihar STET पे हम चर्चा करते हैं, 25 तारीख को डेट था ना, सभी लोग जानते हैं ना 25 अगस्त 2020 को डेट था, एडमिट कार्ड जारी कर, जारी नहीं हुआ ना। कुछ लोग कहते हैं कि इसमें केस हुआ था रिजल्ट के लिए, तो जाके आज भी अपडेट जाके देख लीजिए क्या हुआ है, पता नहीं चल रहा है कि बच्चे तैयारी करें कि क्या करें। सेंटर भी बहुत कम जगह बनाए गए हैं, बच्चे जाएँगे तो कैसे जाएँगे। ये भी जाके देख लीजिए कि उसका सिलेबस में लोचा था कि नहीं, सिलेबस पे कुछ लिखा गया था कि नहीं, रद्द करते समय लिखा गया था ना। ये सब कंफ्यूजन है ना, क्लियर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, नहीं क्लियर होता ही नहीं। जो, जो अभ्यर्थी केस करते हैं सिलेबस के लिए, कुछ भी के लिए, तो उन्हें भी तो जानना चाहिए, उनके उसके लिए भी तो कुछ करना चाहिए कि नहीं सिलेबस जारी हो। लेकिन सारे लोग चुप ही हैं, सारे लोग इसीलिए चुप हैं कि बेरोजगार हैं, बेरोजगारी में जो चल रहा है चलने दीजिए, भुखमरी तो है ही, रोजगार मिल जाएगा तो हमारे पास पैसा हो जाएगा ना, कुछ खाने के लिए मिल जाएगा, दो दाना मिल जाएगा। एज खत्म हो जाएगा कोई रोजगार भी नहीं मिलेगा, ये सभी जानते हैं। मेरिट लिस्ट की हमेशा चर्चा होती है। अंतिम में हम बस अब बात करेंगे, अब ख़त्म करेंगे, शायद आप भी बेरोजगार होंगे तो समय होगा, नहीं होंगे रोजगार होगा तो सबसे बड़ी, बहुत बड़ी बात है रोजगार पा लिए। लेकिन थोड़ा सा मेरिट लिस्ट पे चर्चा करेंगे। जो इनका एज खत्म हो रहा है ना, जो पुराने हैं, उनका मेरिट देखिएगा कितना ज़्यादा परसेंटेज है, बहुत कम होगा। और हमेशा चर्चा एक बात की होती है, हमेशा चर्चा होगा इस बात का कि यहाँ पे जो मेरिट जिसका हाई है वो दूसरे जिला में, दूसरे ब्लॉक में, दूसरा जिला हो चाहे उसी जिला में दूसरे ब्लॉक में, वहाँ पे भी वही मेरिट में है, टॉप पे है। यहाँ टॉप पे है, वहाँ टॉप पे है, फिर वहाँ टॉप पे है, फिर वहाँ टॉप पे है। ये सब किसी के पास प्रश्न है, लेकिन उत्तर कोई बखूबी अच्छे तरीके से नहीं देता है। सबको ही टॉप में है, सारे जगह वो टॉप में है, को भाई इसका उत्तर तो होना चाहिए ना कि बाकी जो अभ्यर्थी हैं फर्स्ट चरण में आ जाएं, इसके लिए कोई जवाब तो होना चाहिए। किस तरीके से करेंगे तो सबका हो जाएगा, एक ही चरण में चौरानवे हजार का बहाली हो जाएगा। लेकिन एक चरण में चौरानवे हजार का बहाली हो जाएगा तो फिर हम गुणगान किस चीज़ का करेंगे, फिर को सा, सारे परेशानियां खत्म हो जाएगा, सबको रोजगार मिल जाएगा।
ये भी प्रश्न एक बहुत बड़ा है जो लोग सोचते हैं, लेकिन ये तो हमें सोचना चाहिए ना कि मान लीजिए हमने अप्लाई किया, चाहे किसी भी अभ्यर्थी ने जो जिसका मेरिट लिस्ट है उसका यहाँ हाई हो गया, वहाँ हाई हो गया, वहाँ हाई हो गया, चारों तरफ हाई हो गया। जो पुराने हैं जिनका एज जा रहा है, तो पहले मतलब कुछ लोगों को देखने के बाद मैं कह रहा हूँ, मैं भी किसी का उसी समय बहुत ज़्यादा हाई हो, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, कुछ लोग जो 2012 में पास हुए हैं उनका मेरिट कम है, 2017 में पास हुए हैं उनका मेरिट कम है, इसमें भी अप्लाई किए हुए हैं और टकटकी लगा के बैठे हैं कि शायद हमको भी जगह मिल जाए। ये भी देख रहे हैं कि एक ही लड़का चारों तरफ टॉप में है, एक ही लड़का चारों तरफ टॉप में है, मेरा क्या होगा। वो तो ऑब्जेक्शन करने के लिए भी सोचते हैं कि करें या नहीं करें ऑब्जेक्शन, मतलब कुछ गलती हो गया नाम वगैरह में, स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह में, करें कि नहीं करें। हम हैं बहुत लास्ट में, 900 पे हैं, 800 पे हैं, और सीट 5 गो है, 2 गो है, 1000 पे। वो कब पूरा होगा पता ही नहीं चलेगा कि कब उनका नंबर आएगा कि वो शिक्षक बनेंगे। कोई ऐसा भी तो लड़का होता है ना जो लास्ट में होता है, उन लोग का एज भी देखिएगा कि कितना है। कुछ समय बाद वो मतलब अप्लाई करने के लिए एज ही नहीं रहेगा तो अप्लाई कैसे करेंगे। ऐसा मत सोचिए कि ये आपके साथ नहीं होगा। आज आप इतने नंबर पे टॉप पे हैं ना, कल के डेट में जो मेरिट उससे हाई लेके आएगा, आगे पास हो जाएंगे तो और बच्चे वो मेरिट में हो जाएंगे, और जो नीचे दबते जा रहे हैं दबते चले जाएंगे। ऐसे बहुत सारे प्रश्न हैं, सॉल्यूशन ढूंढा जा रहा है, शायद मिल जाए तो बहुत अच्छा है। दिन में आसमान में सॉल्यूशन ढूंढने के लिए दिन में आसमान में देखा जा रहा है तो सूरज दिख रहे हैं, रात में देख रहे हैं तो तारे दिख रहे हैं, लेकिन सॉल्यूशन नहीं दिख रहा है। अच्छा, कुछ भी सॉल्यूशन होता है तो ज़रूर खोजने का प्रयास सारे, सारे अभ्यर्थी करेंगे तो ज़रूर सॉल्यूशन मिलेगा। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, अंतिम लाइन अब हम कह रहे हैं, एक चीज़ याद रखिएगा कि जो आप सपना सजोए हैं, जो शिक्षक बनने का आप सपना देखे हैं, उसे मत कभी तोड़िएगा, उसे कभी मत छोड़िएगा, मत तोड़िएगा। उसके लिए जो करना पड़े, जो करना पड़े वो जरूर कीजिएगा। और दूसरा चीज, एकता जरूर बनाए रखिएगा। ये नहीं कि कल यहां, आज यहां है, कल वहां चले जाएं, फिर कल उस ग्रुप में चले जाएं, वो सब नहीं। बीएड, डीएलएड और भी बहुत सारे चीज के मुद्दे हैं, प्राथमिकता वगैरह, सारे मुद्दे को छोड़ दीजिएगा अगर आप शिक्षक नहीं बन पाते हैं तो, और एक हो जाइएगा, कुछ और मत कीजिएगा, एक हो जाइएगा। और एक होके, जैसे एक लकड़ी का गट्ठर एक रहता है ना, एक लकड़ी रहेगा उसको सब कुछ तोड़ देता है, लेकिन जब एक गट्ठर दे दिया जाए ना तो नहीं टूटता है। उसी तरह एक गट्ठर बन के रहिएगा, अगर आप गट्ठर बन जाते हैं ना तो कोई उसे तोड़ नहीं पाएगा, कोई उसे गला नहीं पाएगा, कोई उसे हटा नहीं पाएगा। बस एकजुट होना है। कुछ लोग आएंगे जिसे तोड़ना चाहेंगे, लेकिन बस एकजुट रहिएगा, एक सिरे से बंधे हुए रहिएगा, निश्चित ही सफलता मिल जाएगा। उसके बाद आप अपना सपना मत छोड़िएगा, निश्चित ही आपको सफलता मिल जाएगी। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। अगर कुछ अपडेट नहीं होता क्या एपिसोड ऐसे ही चलता रहेगा, ऐसे ही हम लोग बातचीत करते रहेंगे, क्योंकि हमें भी उतना थोड़ा पढ़ाने का मन बहुत कम कर रहा है, अब बातचीत करने का ही मन कर रहा है, तो ऐसे ही बातचीत होता रहेगा। फिर कभी लाइव में भी अब चर्चा होगा, लाइव मतलब ऑनलाइन आएंगे, आप भी ऑनलाइन जुटिएगा, कुछ आप बोलिएगा कुछ हम बोलेंगे, बेरोजगारी है ही, इसी में चर्चा होता रहेगा, दूसरा कोई काम धंधा तो रहेगा नहीं। रोजगार मिल जाता कुछ अभ्यर्थियों को रोजगार मिल जाता, सारे कुछ ना कुछ हो जाते को बहुत अच्छा होता। तो बाकी सब हम बात करेंगे फिर कभी। फिलहाल कुछ प्रश्न छोड़े जा रहे हैं। प्रश्न है कि सिलेबस Bihar STET का पता नहीं, Bihar STET का एडमिट कार्ड कब आएगा पता नहीं, एग्जाम डेट पता है 9 तारीख से होगा, इक्कीस तारीख के बीच में। एडमिट कार्ड जारी नहीं होने के कारण कुछ बच्चे संशय में है, सिलेबस जारी नहीं होने, सिलेबस पता नहीं होने के कारण बच्चे तैयारी करने में संशय में है। और रही बात शिक्षक बहाली की, तो शिक्षक बहाली में 31 अगस्त 2020 तक था कि सारे ब्लॉक के मेरिट लिस्ट एनआईसी पे मिल जाएंगे, लेकिन बहुत सारे ब्लॉक के नहीं मिल रहे हैं। और फिर से 1 टू 5 का 2 तारीख से आया है, तो उस पर भी आपत्ति कीजिएगा, क्योंकि सरकार तो आप हैं नहीं, बेरोजगार हैं, ये याद रखिएगा। तो कर्म करते रहिए, कर्म करते रहिए और लड़ते रहिए, हमेशा तैयार रहिए फाइट करने के लिए, और एक दिन आपको सफलता जरूर मिलेगी। अगर आपको सफलता चाहिए और लड़ते हैं, हमेशा कर्म करते हैं, निश्चित एक दिन सफलता मिलेगी आपको। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद।